कुछ और दवाएं बताओं आपको जो आपके ही घर में हैं आपको अगर बहुत गंभीर सिडर्द होता है माइक्रेम की इस्थिती हैं आदा चमच मेती दाना रात को पानी में भिवो दीजे रात पर उसको रखिए सुगे मेती दाने को चबा के खाईए और पीछे से पानी पी लीजे ये सिरदर्द भी चीप कर देदा और एक अच्छी दवा है सिरदर्द की गाय का देशी घी नात में एक एक गूम डालकर रात को सोना देशी गाय का घी हलका गरम करिए और रात को नात में एक एक गूम डालकर सो जाएए इससे भी सिर्व के सभी तरह के दर्व ठीक होते हैं और देशी गायकागी जब आप नाक में डालेंगे तो इससे सिर्दर्द ठीक होता है ये तो एक बीमारी है और एक बीमारी इससे ठीक होती है जिनको नाक से अक्सर खून निकलता है और जिनकी नक्सीर की बीमारी है नाक फट जाती है खून निकलता है उनकी बीमारी भी यही देशी गाय के घी से ठीक हो जाते है और एक बीमारी इस से ठीक होती है जो लोगों को रात में नीद नहीं आती और बिस्तर पे करवटें बनलते रहते हैं उनकी नात में गाय का घी डाले के सो ये बहुत अच्छी नीद आता है और एक बीमारी इस से ठीक होती है जिन लोगों कि अक्सर नाग बंद हो जाती है और भू से सांस लेते हैं उन्हीं नाग में देशी गाई का धी डालिये तो नाग के एकदम फुन जाती है और एक बीमारी इससे ठीक होती है कोई लोग रात को सोते समय नाग से बहुत आवाज करते हैं खर्राटे लेते हैं सोने वाला तो मस्त सोता है उसका पडोसी विचारा परेशान होता है तो जिनको खर्राटे आने की बीमारी है जिनकी नाग बच्चती है उनकी अपनी देशी गाई का धीडा लिये हमका गरम करके हमेशा के लिए नाग बजना बंद हो जाएगा इतनी अच्छी दवा है और एक बीमारी में ये दवा काम आती है कि जब किसी को सर्दी हो नजला हो बार बार सर्दी हो बार बार नजला हो नाग से छीक आती हो नाग से बार बार पानी निकलता हो ऐसे सभी लोगों को कहिए कि वो देशी गाय का घी नाक में डाल के सोई चीके आना बंद होगा नाक से पानी आना बंद होगा और नाक की कई वीमारियां चीपो अब देशी गाय का घी कहां से मिलेगा आप देशी गाय का दूद परी दिये दूद को दही बनाईए दही से मक्खन निकालिए मक्खन को गरम करिए फिर जो घी बनेगा ये घी नाथ में डालिए ये घी काम दाए आप बिल्टों में बहुत सारी माते मलाई से घी निकालती है वो अच्छा तरीका नहीं है पहले दूद को गरम करके दही जमाएं दही का मठा बनाएं उससे मक्खन निकले मक्खन को गरम करके घी बने वही घी अच्छा तो आपकी बहुत बीमारियों में ये काम है